Welcome to new lesson. कल के लेसन में हमने एक इन स्ट्रीम एड बनाई थी, राइट? और ये जो एड हमने बनाई थी इसमें हमने यूज की थी ऑडियंस अपनी कस्टम सर्च इंटेंट वाली, right? Custom search intent ad की ऑडियंस हमने यूज की थी और आ, हमने एड बनाई थी इन स्ट्रीम एड, और इसमें जो हमने पैसे दिए थे वो दिए थे हमने बेस्ड ऑन सीपीएम, मतलब थाउजेंड इंप्रेशंस के गूगल हमसे पैसे चार्ज करेगा, राइट? तो बेस्ड ऑन सीपीएम हमने कल गूगल पे, पे एड बनाई थी यूट्यूब की और कस्टम सर्च इंटेंट हमने यूज किया था, राइट? आज जो हम एड बनाएंगे वो हम बनाएंगे again using custom search intent, but instead of in stream ad we will use video discovery ad, right? और अगर आप video discovery ad use करना चाहते हो तो सीपीएम की जगह आपको क्या यूज करना होता है? आपको सीपीएम की जगह यूज करना होता है सीपीवी, मतलब आप गूगल को पैसे देना चाहते हो कॉस्ट पर व्यू के, मतलब एक वीडियो कोई अगर आपकी देखता है तो आप कितने पैसे देना चाहते हो, वो होता है कॉस्ट पर व्यू, ठीक है? तो क्लियर है जी? तो आज की एड चलिए हम बनाते हैं। हम यूज क्या करेंगे? सेम ऑडियंस जो हमने कल बनाई थी, जो कि थी हमारी कस्टम सर्च इंटेंट वाली। देन अगली चीज हम क्या करेंगे, हम ये बनाएंगे video discovery एड और इसमें हम लेंगे सीपीवी, ठीक है? बिल्कुल आसान। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं आया अपने AdWords अकाउंट के डैशबोर्ड में, देन uh, हम जाते हैं कैंपेन के अंदर और हम ये करते हैं प्लस, प्लस करके हमने किया न्यू campaign. तो हमने किया न्यू campaign. देन यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है create a campaign without a goal, तो हमने चूज किया create a campaign without a goal और यहाँ पे अगेन हमने लिया वीडियो, राइट? और यहाँ भी अगेन हम कौन सी एड बना रहे हैं? अपनी normal ad, video discovery ad. तो उसके लिए हम कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे? उसके लिए हम पहला ऑप्शन ही सेलेक्ट करेंगे which is custom video campaign, और देन हम जाएंगे कंटिन्यू के ऊपर और यहां पे हमने डाल दिया कैंपेन का नाम video discovery और हम यूज कर रहे हैं कस्टम सर्च, तो ये हमने डाल दिया। बिडिंग स्ट्रेटेजी देखो हमने यहाँ पे क्या सेलेक्ट किया है, मैक्सिमम सीपीवी। देखो यहाँ पे दो ही ऑप्शन है हमारे पास, पहला है मैक्सिमम सीपीवी और दूसरा है टारगेट सीपीएम। अगर हम टारगेट सीपीएम यूज करेंगे तो हम video discovery एड नहीं चला सकते, तो हम क्या चूज करेंगे, मैक्सिमम सीपीवी, मतलब एक व्यू के हम कितने पैसे देना चाहते हैं। तो हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया मैक्सिमम सीपीवी। देन गूगल हमसे पूछ रहा है अगेन, जैसा हमने कल देखा था कि भैया बजट कितने पैसे लगाना चाहते हो, टोटल या डेली। तो आप चाहो तो डेली के हिसाब से लगा सकते हो या आप चाहो तो टोटल के हिसाब से लगा सकते हो। तो हम लगा देते हैं डेली के हिसाब से। सपोज मैं लगाना चाहता हूं हजार रुपए पर डे, राइट। तो बजट एंड डेट्स में मैंने सिंपल डाल दिया हजार रुपए। और देन अगला है हमारा डिलीवरी मेथड कि ads की डिलीवरी कैसे हो। तो अगेन स्टैंडर्ड, एक्सेलरेटेड। एक्सेलरेटेड आपको पता ही है गूगल जल्दी से जल्दी पैसे खर्च कर देगा, बट हम क्या रख रहे हैं, हम रखेंगे स्टैंडर्ड। देन नेटवर्क, आप कहाँ एड चलाना चाहते हो। बाय डिफॉल्ट गूगल ने क्या लिया हुआ है, देखो यूट्यूब सर्च रिजल्ट लिया हुआ है, यूट्यूब वीडियो लिया हुआ है और यूट्यूब पार्टनर लिया हुआ है। तो हम यूट्यूब पार्टनर हटा देंगे। और सर्च रिजल्ट मतलब अगर कोई गूगल पे सर्च करता है, यूट्यूब के ऊपर सर्च करता है तो आपकी एड दिखे, राइट। तो इसके अभी हम फिलहाल ये भी हटा देंगे। हम क्या चाहते हैं कि जस्ट लोग जब वीडियो देख रहे हो तो नीचे सजेशन में, नीचे रिकमेंडेशन में मेरी वीडियो आए। अगर आप सर्च पे भी दिखाना चाहते हो, जब लोग यूट्यूब पे सर्च करते हैं तो आपकी एड दिखे, तो आप यूट्यूब सर्च रिजल्ट भी ले सकते हो, ठीक है। देन हम लेंगे लैंग्वेज, और लैंग्वेज एकदम सही है। लोकेशन हमने इंडिया लिया हुआ है। इन्वेंटरी टाइप हमने कल भी देखा था, वो स्टैंडर्ड ही रखना है। एक्सक्लूडेड कंटेंट हमें कुछ करना नहीं और ये टाइप लेबल भी कुछ करना नहीं। यहाँ पे आ जाते हैं एडिशनल सेटिंग्स पे। Account level conversion setting, again ये पूछ रहा है कि भैया किस कन्वर्जन एक्शन के लिए एड को ऑप्टिमाइज करना चाहते हो। तो हमने पहले से कुछ कन्वर्जन इवेंट बनाए हुए हैं, तो उसमें से हम एक कन्वर्जन एक्शन सेलेक्ट कर लेंगे, अपना ये वाला जो हमने गूगल एनालिटिक्स से इंपोर्ट किया है, हम ये सेलेक्ट कर लेते हैं। डिवाइसेस, आप कहाँ का एड दिखाना चाहते हो, तो सपोज हम यहाँ से अपना टीवी स्क्रीन हटा देते हैं और बाकी जगह हमारी एड आएगी। हमारी एड आएगी कंप्यूटर पे, मोबाइल फोन पे और टैबलेट के ऊपर, ठीक है। फ्रीक्वेंसी कैपिंग, अगर आप कल भी हमने देखा था कैसे हम फ्रीक्वेंसी कैप कर सकते हैं। सपोज यहाँ हम कोई फ्रीक्वेंसी कैप करना नहीं चाहते, तो हमें कुछ करना नहीं। देन हमें देना है एड शेड्यूल, आप कितने से कितने बजे तक एड चलाना चाहते हो, अगेन हमें कुछ देना नहीं यहाँ पे। देन आपको लिखना है एड ग्रुप का नाम, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ simple video discovery underscore custom search, ठीक है। अब हम आएंगे सिंपल डेमोग्राफिक्स में, यहाँ पे भी अगेन हमें कुछ नहीं करना। सपोज मैं 18 से 24 को नहीं दिखाना चाहता तो मैं इसको अनचेक कर दूंगा, राइट। मेरे को इन्हें दिखाना है तो मैं इसको चेक रखता हूं। देन मैं आऊंगा ऑडियंस पे और ऑडियंस पे आके सिंपल मैं जाऊंगा ब्राउज पे, देन मैं आऊंगा इधर कस्टम इंटेंट पे और कस्टम इंटेंट ऑडियंस ये हमने कल क्रिएट की थी, इसको हम यहां से कर लेंगे सेलेक्ट। बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा आसान। कीवर्ड टॉपिक प्लेसमेंट हमें कुछ करना नहीं। देन मैक्सिमम सीपीवी बिड, एक व्यू के आप कितने पैसे देना चाहते हो, तो सपोज मैंने स्टार्ट किया 51 से। अगेन यहाँ पे भी सेम स्ट्रेटेजी मैं यूज करता हूं, मैं ज्यादा से स्टार्ट करता हूं और धीरे धीरे मैं कम करता हूं। आप दूसरी स्ट्रेटेजी भी ट्राई कर सकते हो, आप स्टार्ट करो कम से, से आप स्टार्ट करो 10 पैसे से, देन देखो कि 10 पैसे पे क्या व्यू और इंप्रेशन आ रहे हैं, अगर नहीं आ रहे तो बढ़ा दो, फिर देखो क्या उस पे आ रहे हैं, नहीं आ रहे तो देन उसको अगेन बढ़ा दो, आप धीरे धीरे बढ़ा सकते हो।
टॉप कंटेंट बिड एडजस्टमेंट, मतलब कुछ वीडियोस होती हैं जो कि काफी ज्यादा पॉपुलर होती हैं, तो उस पे एड दिखाने के लिए आप कितने पैसे देना चाहते हो, इसको एक बार आप ध्यान से समझो। सपोज करो दो चैनल है, एक है न्यूज का आज तक और एक है न्यूज का ए टू जी न्यूज, है ना। अब ए टू जी न्यूज पे अगर आपको एड दिखानी है तो कम पैसे लगेंगे और आज तक पे आपको एड दिखानी है तो ज्यादा पैसे लगेंगे, राइट। इसी तरह कुछ वीडियोस होती हैं जो ज्यादा पॉपुलर होती हैं, कुछ वीडियोस होती हैं जो कम पॉपुलर होती हैं। तो जो वीडियोस थोड़ी ज्यादा पॉपुलर होती हैं उस पे अगर आप अपनी एड दिखाना चाहते हो तो थोड़ा सा आपको ज्यादा पैसे पे करने पड़ेंगे। तो सपोज मैं यहाँ पे इसको कर देता हूं दस परसेंट। अब गूगल से मैं क्या कह रहा हूं कि भैया देखो गूगल, मैं एक व्यू के तो इक्यावन पैसे देना चाहता हूं, राइट, बट अगर कोई टॉप कंटेंट है, कोई पॉपुलर कंटेंट है तो उसके लिए मैं दस परसेंट ज्यादा देने के लिए तैयार, राइट। देन यहाँ पे मुझे क्रिएट करनी है अपनी एड, तो मैं यहाँ पे अपने चैनल पे जाता हूं, ये वीडियो है मेरी, इसको यहाँ से मैं कॉपी करता हूं, ठीक है, इसको मैंने कॉपी किया और यहाँ पे इसको मैंने किया पेस्ट, आगे वीडियो। अब यहाँ पे देखो दो ऑप्शन है, स्किपेबल इन स्ट्रीम और दूसरा है video discovery ad, right. In stream हम ऑलरेडी बना के देख चुके हैं, तो इसको हम बनाएंगे video discovery एड, सिंपल। अब यहाँ पे आप क्या लिख दोगे, हेडलाइन, ठीक है। सपोज मैंने लिख दिया want to learn, want to learn marketing, watch this video right now, ठीक है। आप डिस्क्रिप्शन लिख देंगे, click here to watch the video to discover what is marketing, ठीक है, सिंपल। और यहाँ पे वीडियो का नाम लिख दिया, एड का नाम लिख दिया, व्हाट इज मार्केटिंग, और इसको कर दिया यहाँ से क्रिएट कैंपेन। अब देखो यहाँ पे डिस्कवर वर्ड आ रहा है ना, तो उसके लिए वो, वो आ गया, एक्सेप्शन आ गया, राइट। तो इस डिस्कवर को हटा दो और इस डिस्कवर के लिए लिख दो टू फाइंड और इसको कर दो create campaign, simple. Continue to campaign, हमारा एड यहां से बना लिया हमने, ठीक है। यहाँ पे ads एंड एक्सटेंशंस में जाओगे तो यहाँ पे आपको एड अपनी दिख जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आप चाहो तो इसके डुप्लीकेट करके, जैसे हम पहले देख चुके हैं, आप और ads बना सकते हो। और अब इधर देख लो, आप इधर बड़े सारे कॉलम्स आ रहे हैं, तो ओवरव्यू में क्या दिखा रहा है आपका, ओवरव्यू में आपका ओवरव्यू है कि कहाँ एड चल रही है, नहीं चल रही। देन रिकमेंडेशन में कई बार क्या करता है गूगल, कुछ चीजें रिकमेंड करता है, कुछ चेंजेस रिकमेंड करता है, तो वो रिकमेंडेशंस यहाँ पे आ जाएंगे, राइट। अब रिकमेंडेशंस को देखते ही उन्हें इंप्लीमेंट नहीं करना, पहले आप रिकमेंडेशंस को देख के समझो कि क्या ये रिकमेंडेशन सही है, क्या इसे इंप्लीमेंट करना चाहिए। अगर वो रिकमेंडेशन सही लग रही है तभी आप उसे इंप्लीमेंट करो। एड ग्रुप के अंदर आपको जो भी एड ग्रुप आपने बनाए हैं वो सारे दिखेंगे। अभी मैंने एक एड ग्रुप बनाया है, वो मुझे दिख रहा है।
Ads एंड एक्सटेंशंस में जो भी आपने ऐड बनाए हैं वो यहाँ दिख रहे हैं। यहाँ पे एक्सटेंशन एज सच क्योंकि गूगल एड, यूट्यूब एड है तो एक्सटेंशन कुछ यहाँ पे है नहीं, ये दो एक्सटेंशन है बस जो हमें लगाने की जरूरत नहीं है। देन वीडियोज, इसमें जो जो आप वीडियो यूज कर रहे हो वो वीडियो आपको यहाँ पे दिख जाएगी। लैंडिंग पेजेस, अगर वीडियो को क्लिक होके कोई लैंडिंग पेज खुलता होगा तो वो लैंडिंग पेज की डिटेल यहाँ पे आ जाएगी। अगेन हम यहाँ पे कोई कीवर्ड यूज नहीं कर रहे तो यहाँ पे कोई कीवर्ड नहीं आ रहा। अगर हम कीवर्ड यूज कर रहे होते तो यहाँ पे वो हमें कीवर्ड दिख जाते। नेगेटिव कीवर्ड्स, अगर आपने कुछ नेगेटिव कीवर्ड्स बनाए होते तो वो यहाँ दिख जाते। ऑडियंसेस, जो जो हमने ऑडियंस यूज की हुई है वो यहाँ पे आपको ऑडियंस दिखेगी, ये देखो दिख रही है। और अगर आपने कोई ऑडियंस एक्सक्लूड की होती तो वो ऑडियंस आपको यहाँ दिख जाती, ठीक है। डेमोग्राफिक्स, जो भी आप एज, जेंडर वगैरह होगा आपका, वो सारी चीजें आपको यहाँ दिख जाएगी। एज, जेंडर, पेरेंटल स्टेटस, वो सारी चीजें आप यहाँ देख सकते हो। देन आ गया टॉपिक्स, अगेन हम टॉपिक वाइज टारगेटिंग नहीं कर रहे तो टॉपिक्स मुझे दिख नहीं रहे, राइट। देन प्लेसमेंट, प्लेसमेंट में आपको दिखता है कि आपकी ads कहां कहां दिखी, ठीक है, वो चीज आपको कहां दिख जाएगी, प्लेसमेंट। आपकी एड जिस जिस वीडियो के ऊपर दिखी होगी वो सारी चीजें आपको दिख जाएंगी अंडर प्लेसमेंट। देन सेटिंग्स, आपकी जो भी कैंपेन की सेटिंग्स होगी वो सारी सेटिंग्स आपको यहाँ दिख जाएगी, है ना, क्या है ये एड, तो वो सारी सारी सेटिंग्स आप यहाँ से देख सकते हो। कंट्री क्या है यहाँ से उसे चेंज भी कर सकते हो। लैंग्वेज क्या है वो भी यहाँ पे आपको दिख रहा है, यहाँ से चेंज भी कर सकते हो। नेटवर्क कहाँ कहाँ चला रहे हैं वो ये दिख रहा है, यहाँ से उसको चेंज भी कर सकते हो। देन लोकेशन, आप ऐड कहाँ कहाँ आपने टारगेट किया हुआ है, क्या क्या एक्सक्लूडेड है। देन यहाँ से ज्योग्राफिक रिपोर्ट से आप देख सकते हो कि कहाँ कहाँ आपकी ऐड दिखी। अगर कोई शेड्यूल डाला होता तो आपको यहाँ पे दिख जाता। देन डिवाइसेस, किस किस डिवाइस पे कितनी ऐड चली वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। अगर हमने कोई बिड एडजस्टमेंट की होती तो वो यहाँ पे दिख जाती है आपको। अगेन हमने कोई की नहीं हुई। टॉप कंटेंट की देखो हमने अभी की थी ना दस परसेंट के बिड एडजस्टमेंट, तो यहाँ पे वो दिख रहा है। चेंज हिस्ट्री, आपने जो जो चेंजेस किए हैं अपने अकाउंट के अंदर वो सारे आपको यहाँ पे दिखेंगे और आप यहाँ से चाहो तो उन्हें चेंज कर सकते हो, राइट। तो ये बहुत ही सिंपल सा एक और कैंपेन आपने बनाना सीखा। कौन सा कैंपेन था ये? Video discovery ad based on custom search audience. ठीक है जी, thank you so much for watching this lesson.